हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel inside all. आज हम voltageregulator के बारे में बात करेंगे जिसका नंबर है L M seven nine one two. तो दोस्तों, ये voltageregulator कैसे काम करता है और ये कहाँ कहाँ पे यूज होता है, इसकी वर्किंग क्या है, इसकी सारी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे और इसकी एप्लीकेशन के बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों, अगर आप सिर्फ इसकी टेस्टिंग के बारे में ही देखना चाहते हो वीडियो, तो इसको आप इस पार्ट को वीडियो के आप स्किप करके आगे वीडियो में देख सकते हो। चलिए दोस्तों, इसकी वीडियो को शुरू करते हैं। आपको मैं इसकी सारी डिटेल देता हूँ। तो दोस्तों, ये जो, अ, L M seven nine one two है, ये सेवन नाइन सीरीज का ही एक, अ, voltageregulator है, सेवन नाइन सीरीज का। जैसे, अ, आपके अलग-अलग voltageregulator आते हैं, तो उसी तरह ये एक आते हैं सेवन एट सीरीज के, ये सेवन नाइन सीरीज का है। तो इसमें 7905, 7915 और 7918, अ, के जो है voltageregulator आते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में हम देख लेते हैं ये है क्या और कहाँ पे यूज होता है। They are commonly use to generate negative voltage output to the circuit. ये दोस्तों वहां पे यूज होते हैं जहां पे हमें नेगेटिव वोल्टेज चाहिए होती है सर्किट के ऊपर आउटपुट में। तो अब देखते हैं इसकी जो कॉन्फ़िगरेशन है, इसकी जो, अ, वर्किंग है वो कैसे होती है। तो इसकी जो मिनिमम वोल्टेज इनपुट है वो माइनस फोर्टीन पॉइंट फाइव वोल्ट है। कहने का मतलब इसको जो हम वोल्टेज देते हैं इनपुट में वो भी हम माइनस में ही देते हैं और आउटपुट में कांस्टेंट माइनस ट्वेल्व वोल्ट हमें मिलते हैं। तो इसकी जो मिनिमम वोल्टेज इनपुट है वो माइनस फोर्टीन पॉइंट फाइव वोल्ट है। कहने का मतलब इसको कम से कम हमें 14.5 वोल्ट देने होंगे तभी ये वर्किंग करेगा। तो मैक्सिमम वोल्टेज इनपुट जो है इसकी माइनस ट्वेंटी सेवन वोल्ट है। तो कहने का मतलब आप इसको मैक्सिमम माइनस ट्वेंटी सेवन वोल्ट देके आउटपुट में 12 वोल्ट माइनस में ले सकते हो। इससे ज्यादा वोल्टेज देने से ये जल जाएगा और 14.5 वोल्ट से कम देने से ये वर्किंग में नहीं आएगा। इसका जो पीक आउटपुट करंट है वो 2.2 एम्पियर है। कहने का मतलब ये हुआ कि मैक्सिमम से मैक्सिमम ये 2.2 एम्पियर का करंट निकाल सकता है। एवरेज आउटपुट करंट जो है इसका 1 एम्पियर का है। तो दोस्तों, आपको मैं बता देता हूं इसका 2.2 एम्पियर एवरेज और पीक आउटपुट करंट में क्या डिफरेंस है। जैसे कि इसका 2.2 एम्पियर करंट तभी आएगा जब इसकी जो कंडीशंस हैं, इसकी जो, अ, जहां पे आप इसको यूज कर रहे हो उसकी जो सिचुएशन है बिल्कुल ही एक्यूरेट होगी। जैसे इसका जो टेम्परेचर है वो भी कंट्रोल्ड होगा, इसका जो हीट सिंक है वो भी बहुत अच्छे तरीके से लगा होगा, तभी ये मैक्सिमम पीक में 2.2 एम्पियर करंट निकाल सकता है। लेकिन ये कांस्टेंट नहीं रहेगा, ये कुछ समय के लिए निकाल पाएगा, उसके बाद ये खराब हो सकता है। तो एवरेज आउटपुट करंट क्या है कि मैक्सिमम जहां पे आपको इसे सेफली वर्क कराना है इससे, तो वहां पे आप 1 एम्पियर का करंट इसमें आप दे सकते हो और ये सेफली वर्क करेगा बिना बर्न हुए। तो ये रहा इसका, अ, डिफरेंस पीक आउटपुट करंट और एवरेज आउटपुट करंट में। चलिए दोस्तों, अब इसका जो एप्लीकेशन है उसके बारे में हम देख लेते हैं, ये कहाँ कहाँ पे यूज होता है। ये हाई स्टेबिलिटी एक एम्पियर regulator में यूज होता है, जहाँ पे आपको स्टेबिलिटी चाहिए वोल्टेज में माइनस ट्वेल्व वोल्ट ही चाहिए, जहाँ माइनस फाइव वोल्ट जहाँ माइनस एटीन वोल्ट चाहिए वो भी कांस्टेंट, तो वहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हो। एज अ करंट सोर्स, जैसे कि इसे एज अ करंट सोर्स भी हम यूज करते हैं, जहाँ पे अगर आपने आगे कोई लोड लगाना है तो करंट का सोर्स जैसे एक एम्पियर करंट सोर्स जहाँ मैक्सिमम पीक एम्पियर जो है इसके 2.2 एम्पियर, तो ऐसे ही आप इसको एज अ करंट सोर्स भी यूज कर सकते हो। तो ड्यूल ट्रिम्ड सप्लाई जो है इसमें आपको मिलती है, क्योंकि ये दोनों तरफ आपको जो है माइनस में वोल्टेज को ट्रिम करके देता है। तो output polarity reversal protection circuit, जैसे अगर आपने कोई सर्किट लगाया है जहाँ पे आपका जो वर्किंग है वो माइनस में चल रहा है, लेकिन सडनली किसी कारण वहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई आ जाएगी, तो वहाँ पे ये सर्किट को रिवर्सल प्रोटेक्शन भी देता है, तो वहाँ पे भी ये यूज होता है। तो चलिए दोस्तों, अब आपको मैं एक बहुत ही इजी एग्जांपल देता हूँ जहाँ पे आपको ये देखने को मिलेगा। तो ये मोस्टली हर घर में पाया जाता है, जहाँ आपने कभी ना कभी इसको यूज किया ही होगा। तो वो है इसका कंप्यूटर का एस एम पी एस। जो आपके कंप्यूटर का एस एम पी एस होता है वहाँ पे ये मोस्टली यूज होता है, क्योंकि वहाँ पे आपको माइनस आउटपुट में वोल्टेज की जरूरत पड़ती है। तो ये थी दोस्तों इसकी एप्लीकेशन। चलिए दोस्तों, अब इसकी हम जो पिन आउट है उसको देखते हैं। ये रही दोस्तों इसकी पिन आउट। इसका जो पिन नंबर वन है वो पॉजिटिव ग्राउंड है। पॉजिटिव ग्राउंड आपने पहली बार सुना होगा शायद, क्योंकि मोस्टली जो <laughs> ग्राउंड है वो नेगेटिव ही होता है, लेकिन इसमें जो ग्राउंड है वो पॉजिटिव यहाँ पे हम देते हैं इसको इनपुट में। और जो सेकंड पिन है इसकी वो नेगेटिव इन होती है, और इसका जो आउटपुट है वो माइनस आउट यहाँ पे आपको मिलता है इनपुट की, और ये आपको आउटपुट में यहाँ पे माइनस में वोल्टेज मिलेगी। जैसे ये 7912 है तो आपको माइनस ट्वेल्व वोल्ट आउटपुट में मिलेंगे, चाहे आपके इनपुट में चौदह पॉइंट फाइव से लेकर ट्वेंटी सेवन वोल्ट तक रहें, तब भी आपको माइनस ट्वेल्व वोल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों जल्दी से हम इसकी जब टेस्टिंग के बारे में देखते हैं। तो ये है मेरे पास एक फिजिकली जो इसका नंबर है, आप देख पा रहे होंगे 7912 टॉप के ऊपर लिखा हुआ है यहाँ पे 7912 सीवी। तो ये वाला जो है voltageregulator है। तो इसके लिए हमें एक multimeter चाहिए, जैसे एज यूजुअल हम यूज करते हैं इसको इन डायोड टेस्ट के ऊपर। आपने डायोड टेस्ट के ऊपर इसको रख लेना है, और यहाँ पे मैंने डायग्राम बनाया हुआ है, आपको इसकी पिन जो है वो आइडेंटिफाई करने में इजी रहेगा। जो नेगेटिव पिन है आपने उसको सेंटर में रखना है और पॉजिटिव को पिन नंबर थ्री में रखना है। तो यहाँ पे आपको कोई रीडिंग नहीं आनी चाहिए। ये देखिए कोई रीडिंग नहीं आ रही, अगर रीडिंग आए तो ये खराब है। और ऐसे ही आपने पिन नंबर वन के ऊपर रखना है तो आपको यहाँ पे 1.991 ओम की रेजिस्टेंस आएगी 7912 के ऊपर, ठीक है। ये 7912 है तो आपको मैं स्पेशली बता रहा हूँ।
जो 7905 होगा, उसके ऊपर ये वोल्टेज जो है वेरी करेगी तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। ये देखिए यहाँ पे 1.992 ओम शो कर रहा है। तो अब चलिए इसको रिवर्सल करते हैं, इसकी प्रॉप को चेंज करते हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, सेंटर में इसकी जो है पॉजिटिव प्रॉप लगा दूँगा और पिन नंबर थ्री में लगाऊँगा। जैसे पॉइंट फाइव सिक्स फोर, पांच सौ चौसठ ओम आपको रेजिस्टेंस यहाँ पे शो करेगी। और पिन नंबर वन के ऊपर जब लगाऊँगा तो आपको six one nine ohm resistance show करेगी। कहने का मतलब इनपुट के ऊपर आपको रेजिस्टेंस ज्यादा आएगी, आउटपुट के ऊपर आपको कम आएगी। तो मैं एक और बात बता देता हूं इसमें कि इसका जो बेस है ये मेटल का और इसका पिन नंबर टू जो है सेंटर वाला पिन, ये एक ही होता है, सेम ही होता है। अगर आप नए हो तो आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं होगी, तो आपको मैं इसके बारे में बता देता हूँ। ये देखिए, आप यहाँ पे देखोगे तो बीप की साउंड आएगी, इट मीन्स ये सेम ही है, एक ही पिन है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये शॉर्ट है इसका, क्योंकि ये पिन इसके साथ ही अटैच होता है। सम टाइम किसी सर्किट में, कई तरह के सर्किट में इसका जो सेंटर पिन है वो काट दिया जाता है, यहाँ से ही इसका पिन नंबर टू है जो यूज यूज कर लिया जाता है। तो आपको मैं नॉलेज के लिए बता रहा हूँ इसको। तो दोस्तों ये थी इसकी टेस्टिंग की वीडियो। अगर आपको इसके बारे में कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट कर देना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको ऐसी ही वीडियो इन फ्यूचर मिलती रहेंगी। Thank you for watching.